डीर फ्रेंड्स वेलकम अगें मैं डॉक्टर पाउन वासनिवाल आपका स्वागत करता हूं फ्रेंड्स एक चाटी सी रिक्वेस्ट और अपील आपसे वह आपके फाइदे के लिए ही बोल रहा हूँ मैं आपको यह दि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आए जो में एम से में वीडिो बना रहा हूँ वो वीडियो आपको पूरा समझ माए ये मेरा है तो इसको पूरा देखें ताकि आниटेप्त कर पाहें अ आज में जो बढ़ा रहा हूं उस pencil कॉप्टेटिप्टी कल दोनों तो इन आते हैं हमने पढ़ा था जिसमें च्यार के चाहिए की पहली के टेगरी कौनते थी वे याग करना गैस्त्रीक एस्टेटी फाइल की बात कर रहे हैं उपन धाइच्ट्रीक आसेड का दूसरा नाम मूरिया्टिक आसट भी बोलते हैं और इस्परिट ओसौल्ट भी बोलते हैं, friends, impeccution आया हुआ है, दोनों पे, muriatic acid किसको बोलते हैं, और spirit of salt किसको बोलते हैं, तो synonym impeccution आया हुआ है, pharmacist exam में, ओके, फिर उसके बार में द्याँ देना, HCL basically होता क्या है, hydrogloric acid basically gas form में रहता है, mostly students को नहीं पता होता है, क्योंकि आप जब lab में देखते हैं, HCL की बात करते हैं, dilute या concentrate तो आपको bottle में ही दिखाई देता है, लेकिन आपको gas form में नहीं दिखाई देता, friends, वो gas water में dissolve हुई हुई रहती है, okay, तो basically HCL का nature क्या है, gaseous form में है, जो lab में use करने के लिए concentrate HCL बनाया जाता है, वो 35 to 38 percent weight by volume बनाया जाता है, HCL को dissolve किया जाता है, okay, now basically इसका दूसरा नाम है mineral acid भी बोलते हैं, क्यों बोलते हैं mineral acid, क्योंकि इसको mineral salt से बनाया जाता है, mineral salt basically NECL, मतलब minerals के form में जो मिल रहा है, हम उसको mineral salt बोलते हैं, बहुत simple है, sodium chloride है, sodium chloride की reaction S2SO4 के साथ कराएंगे, बहुत simple है, HCL में ही जाएगा है हम है, sodium sulfate बाहर निकाल जाएगा, clear है, और भी इसके बहुत सारे industrial process है, जिसे आप reaction करके आप HCL gas बना सकते हैं, clear है, जब अपन gas की बात करते हैं friends, ध्यान देना, HCL gas की बात करते हैं, तो जब इसकी property कौन-कौन सी होगी, वो होगी, colorless gas होती है, और vehicle clear होती है, clear, फिर उसके बात में ध्यान दीजिएगा, जब आप HCL की bottle सुंगी होगी कभी आपने नहीं सुंगी, तो अपकी बार जब लैब में जाओ तो ध्यान देना, उसको थोड़ा सा सूंगना, बहुत तीकी smell आती है, बहुत नाथ में ऐसा लगता है, कुछ अडाल दिया हो, तो कहने का मतलब उस तीकी smell को क्या होते है, पंजेंट smell बोलते हैं friends, clear है, तो दूसरी property होगी इसकी पंजेंट smell, यह basically generally specific gravity की बात करते तो water से भारी होता है, 1.18 specific gravity होता है, water की उत्ती 1, तो थोड़ा सा बहारी होता है, चूंकि HCl acid है, तो यह generally कौन सी reaction देगा, neutralization reaction देगा, neutralization का मतलाब, यह base reaction देगा, तो friends यह आपको यहां पर reaction भी लिखनी है, तो NOS के साथ reaction करा दो, AGNO3 के साथ reaction करा दो, तो AGCL बन जाएगा, इस तरह से H2O4 के साथ reaction करा दो, तो NACL बन जाएगा, friends, ammonium hydroxide के साथ reaction कर दो, ammonium fluoride बन जाएगा, इस तरह से आप बहुत simple simple reaction लिख सकते हैं, यदि subjective question आता है, university exams में related question आता है, तो बहुत simple सी acid है, base के साथ reaction करा दो, base के साथ reaction कराने भी क्या होगा, water molecule निकालते जाओ, और जो salt बनता जाएगा, clear है, now, अब बात करते हैं, इसके usage की, usage क्या-क्या है, बहुत simple है, इसका nature है, वही उसका use है, मतलब acid है, तो as a chemical and as a acid industry and laboratory दोनों में use होता है, as a chemical भी use होता है, as a acid भी use होता है, industry में भी बहुत ज्यादा use होता है, और अपनी laboratories में, चाहिए मैं 12th class की बात करूँ, चाहिए BAC level की बात करूँ, चाहिए research laboratory की बात करूँ, चाहिए B farm level की बात करूँ, चाहिए D farm level की किसी भी level की बात करता हूँ, तो वहाँ पर HCL जरूर काम आता है, हर laboratory में रहता है, इस तरह से दूसरा इसका use हो गया, as a acidifying agent की तरह काम काता है, friends द्यान दीजिएगा, आपने lab में देखा होगा, dilute HCL या किस तरह से लिखा होगा, laboratory में DIL और HCL इस तरह से भी लिखा होगा, उसके level की फोर्म में होगा, वह basically कितना percent होता है, 10 percent weight by weight होता है, और यदि मैं उसके range की बात करता हूँ, तो 10.5 to 9.5 percent रहता है, इस पे भी competitive examing question आ गया, कि dilute HCL कितना percent होता है, ओके, आप बात करते हैं, जैसा कि हमने gastric acidified की बात कर रहता है, तो dilute HCL 10 percent को उसको लगबग 50 times 25 to 50 times water से dilute करते हैं, उसको dilute करते हैं पानी मिला के और जब वो बन जाता है, वो एक strength बनती है, that is specific strength है, 15 milli equivalent of acid, इतनी strength बन जाती है, तब उसको as a gastric acidified use करते हैं, और to treat, किसको किसको treat करते हैं, a chlorhydria, clear है, या जिसको अपढ़ने बोलाता, hypo chlorhydria, यह लिए friends इसका use, तो friends आपको HCL समझ में आ गया होगा, बहुत easy है, तो इसको मैं revise करता हूँ, बहुत simple है, HCL है, gas है, liquid नहीं है, और mean mediatic acid is spirit of salt है, इसका solution बनाये था, 35 to 38 percent rate by volume बनाये जाता है, है, mineral salt से इसको बनाये जाता है, NACL की reaction, H2SO4 से reaction करवाते हैं, तो HCL gas बन जाती है, जब हम इसकी property की बात करते हैं, HCL gas है, that is color less होती है, clear होती है, पंजेंटी smell होती है, बहुत तीकी smell आती है, specific greenity की बात कर तो high और आता है, water से 1.18 रहता है, acid है, तो neutralization reaction देगा, huge की बात करेंगे, तो industry और laboratory दोनों में as a chemical और as well as acid की तरह दोनों तरीके से काम आता है, और उसकी acidifying agent की तरह भी काम आता है, dilute HCL कितना होता है, 10 percent रहता है, range की बात को तो साढ़े 10 से, 9 percent रहता है, और मैं इसको 50 times dilute करूँगा, तो 15 mill equivalent acid बनता है, that 15 mill equivalent is used as a gastric acidifier to treat hypochlorhydria or achlorhydria, this is all about axial that is as a gastric acidifier, friends, यहां पर आपको समझ में आ गया होगा, यदि समझ में आ गया, तो please like करें, और नहीं समझ में आ तो आप एक पर थोड़ा सक, दुबारा मेरी request है, तो दुबारा देखें, फिर भी समझ में नहीं है, तो friends comment करना, और मेरे से पूछना यदि सर समझ में नहीं है, आपके सामने बटन होगा, उसको प्लीज क्लिक करें, और ताकि आप सब्सक्राइब कर लें, और उसी में आपका फाइदा है, आपके आपड़ करेंगे।